तो दोस्तों आज है 8 जनवरी 2022 और आज मैं लेके आया हूं आपके लिए biogen pharmachem industries limited का कंप्लीट एनालाइज। सो अगर आपके पास इस कंपनी में निवेश है या फिर आप इसमें फ्रेश निवेश करना चाहते हैं तो बिना स्किप किए हुए आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। इस video में सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे, फिर हम इसका चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके रिसर्च करेंगे कि इस कंपनी में हमें निवेश करना सही रहेगा या फिर नहीं। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है दोस्तों, तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप बड़ी आसानी से ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से। आप उसका शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपनी बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को समझेंगे। तो मैं लेकर चलता हूं आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। यहाँ पे दोस्तों एक्चुअली इसका एक और नाम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सन टेक्नो, ठीक है। Sun Techno overseas is engaged in the business of others financial service. तो बेसिकली ये कंपनी फाइनेंशियल सर्विस में काम करता है और इसका टोटल मार्केट कैप देखेंगे तो यहाँ पे ऑलमोस्ट 50 करोड़ के आसपास है, ठीक है। इसका करंट शेयर प्राइस छिहत्तर पैसे का है। इस वक्त इसका शेयर प्राइस छिहत्तर पैसा हो चुका है, हाईएस्ट बना चुका है इस साल में एक रुपया सत्ताईस पैसा और लोएस्ट बना चुका है दोस्तों ये शेयर 19 पैसे का, ठीक है। इस साल में सबसे लो जा चुका है 19 पैसे पे। किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले यहाँ पे प्राइस अर्निंग रेशियो में हर video में आपको बताता हूँ, प्राइस अर्निंग रेशियो पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। प्राइस अर्निंग रेशियो से पता चलता है कि इस वक्त शेयर का प्राइस महंगा हो चुका है या फिर सस्ता है, वो मार्केट का वैल्यूएशन डायरेक्शन बता रहा है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे नहीं है, फिर भी मैं आपको बताऊँगा प्राइस अर्निंग रेशियो इस कंपनी का क्या है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इस कंपनी का बुक वैल्यू देख सकते हैं आप 0.83, मतलब तिरासी पैसे का इस वक्त बुक वैल्यू चल रहा है। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता, इसका फेस वैल्यू एक रुपये का है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दूंगा जो आपको इस कंपनी में निवेश करने से पहले ध्यान रखना बहुत खास ज़रूरी है। तो कंपनी हैज़ ए रेड्यूस डेप्ट, मतलब इसका जो कंपनी उधारी में बिजनेस चल रहा था उसमें रेड्यूस किया है, ठीक है। और कंपनी से ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री, तो डेप्ट फ्री कंपनी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। एक और अच्छी बात है इस कंपनी में इस वक्त stock is trading at 0.91 times its book value. इसके नंबर्स बहुत कम है, तो इस वक्त आपको इस कंपनी में बिल्कुल निवेश करना चाहिए अगर आप trading stock is trading at times its book value, book value देखेंगे तो। थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट्स पे बात कर लेते हैं। कंपनी का, कंपनी है से लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, ठीक है, आपको ये भी ध्यान रखना है। Company has a low return on equity of minus one point zero five percent for last three year. तीन साल में इस कंपनी ने इक्विटी पे नेगेटिव रिटर्न दिया है एक परसेंट से ज़्यादा।
उससे भी चीज़ें आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ें कंपनी है से हाई डेप्टर ऑफ 572.28, मतलब ये इस वक्त इसका उधारी पे बिजनेस चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सी चीज़ें हैं जो नहीं दिखाई दिया। अभी हम इस कंपनी का टोटल प्रोमोटर्स का होल्डिंग कितना है और इसका होल्डिंग बाकी के होल्डिंग किस किस के पास है हम ये देखेंगे। उसके बाद हम चलेंगे सीधा चार्ट पैटर्न पे। तो मैं लेके आ चुका हूँ आपको टोटल होल्डिंग्स पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट पूरा का पूरा होल्डिंग पब्लिक के पास है, ठीक है। ना ही इस कंपनी में प्रोमोटर्स का होल्डिंग है, ना ही इसमें गवर्नमेंट का है, ना ही फॉरेन इन्वेस्टर का, ना ही डोमेस्टिक इन्वेस्ट का इन्वेस्टर का। तो कुल मिला के एक रिस्की फंडामेंटल है और अक्सर पेनी स्टॉक में जो सबसे ज़्यादा रिस्की फंडामेंटल होता है उसी का शेयर प्राइस हमें ऊपर जाता नज़र आता है, ठीक है। तो ऐसे शेयर्स में, ऐसे कंपनी में खासकर तो निवेश बिल्कुल नहीं करना चाहिए अगर आपके पास लिमिटेड इन्वेस्ट करने के लिए कैपिटल हो, ठीक है। यहाँ पे कभी भी पैसा डूब सकता है, ये चीज़ें आपको ध्यान रखना पड़ेगा। पेनी स्टॉक ऐसा ही होता है, कभी भी आपको डुबा सकता है, आपको करोड़पति भी बना सकता है। ये चीज़ें सब ध्यान रखने के बाद हमें इसकी चार्ट पैटर्न पे चलना है, ठीक है। तो मैं लेके आ चुका हूँ आपको इसके चार्ट पैटर्न पे। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका शानदार प्रदर्शन चल रहा है इस वक्त। एवरीडे फाइव परसेंट वाला यहाँ पे सिचुएशन चालू हो चुका है। यहाँ पे आज के टाइम आपको चार परसेंट के आसपास का शानदार रिटर्न दे चुका है। सॉरी, फ्राइडे को ये मार्केट क्लोज होने तक होने से होने तक आपको चार परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है ये कंपनी। अगर आप इसका वीकली चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे एवरीडे फाइव परसेंट वाला चार्ट पैटर्न चल रहा है इस वक्त। तो ये लगातार अपर सर्किट की ओर ही चल रहा है। नो डाउट कंपनी अच्छा कर रहा है, ऊपर जा रहा है इसका शेयर का चार्ट पैटर्न। और एक हफ्ते में आपको उन्नीस परसेंट के आसपास का रिटर्न दे चुका है। पूरे महीने में अगर देखेंगे तो बेहतरीन रिटर्न यहाँ पे एक महीने में फोर्टी थ्री परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दे चुका है आपको। और एक महीना पहले का अगर आप शेयर प्राइस देखेंगे पचास पैसे का था, आज इसका प्राइस सेवेंटी सिक्स पैसा हो चुका है, ठीक है। छः महीने का चार्ट पैटर्न में दोस्तों थोड़ा सा गड़बड़ बिल्कुल दिख रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हाईएस्ट बना चुका है, बना चुका था एक रुपया सत्ताईस पैसा, फिर लो गया कंपनी। उसके बाद दो तीन महीने तक ये कंपनी कॉन्सोलिडेट पे बिजनेस किया, ठीक है। बट अब फाइनली ये कंपनी एक आपको ब्रेकआउट दिया, शानदार ब्रेकआउट दिया। यहाँ पे आप स्विंग ट्रेड बिल्कुल कर सकते हैं लिमिटेड कैपिटल के साथ, ठीक है, लिमिटेड कैपिटल के साथ और स्टॉप लॉस के साथ। अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगा सकते हो, जैसे कि आपका सॉरी आपका ब्रोकर्स के पास स्टॉप लॉस का मतलब सुविधा नहीं है, तो आप इस शेयर से दूरी रहिए, ये आपको डुबो सकता है अगर आप स्टॉप लॉस का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो। छः महीने में यहाँ पे छब्बीस परसेंट का रिटर्न दिया है, बट एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है, यहाँ पे ऊपर की ओर बढ़ रहा है। तो आने वाले दिनों में उम्मीद करते हैं ये शेयर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देने वाला है। अगर हम मैक्स टू मैक्स देखें दोस्तों, आपको मैं मैक्स फाइव ईयर का दिखा देता हूँ। मैक्स फाइव ईयर में वन फिफ्टी थ्री परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है पूरे के पूरे पाँच साल तक। आप देख सकते हैं यहाँ पे सत्रह जनवरी से लेके सत्रह जनवरी 2017 से लेके इक्कीस मई मई, हाँ एक मई तक, 21 मई, मई 2021 तक, 17, 18, 19, 20, 21, 4-5 साल से लगातार ये कंसोलिडेटेड पे बिजनेस किया, बट फाइनली यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट दिया, ठीक है। तो इस ब्रेकआउट के बाद इस शेयर की चार्ट पैटर्न पे हलचल होना शुरू हो चुका है। अब ये या तो ऊपर जाएगा या तो नीचे जाएगा, इसमें पूरा ट्रेड होना पूरी तरह से शुरू हो चुका है। तो उम्मीद करते हैं ये इसका शेयर का चार्ट प्राइस आने वाले दिनों में छः महीने के मुताबिक अगर आप देखेंगे तो ये ऊपर की ओर ही इशारा कर रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों पेनी स्टॉक बहुत ही रिस्की होता है, आपको ये चीज़ें ध्यान रखना पड़ेगा। और ख़ासकर इस कंपनी का वैल्यूएशन महंगा हो चुका है इस वक्त, और दूसरी बात इस कंपनी का फंडामेंटल बहुत ही ख़राब है, ठीक है। इस कंपनी में निवेश करने से पहले ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। इसका शेयर प्राइस कभी भी नीचे आ सकता है, इसका कोई गारंटी नहीं है कि हमेशा ऊपर ही जाएगा। चार्ट पैटर्न के मुताबिक ठीक ठाक है, ठीक ठाक चल रहा है, लेकिन फंडामेंटल इसका बहुत वीक है, आपको ध्यान रखना है इस कंपनी में निवेश करने से पहले। अभी अगर दोस्तों हम इसका मैक्स टू मैक्स देखें तो मैक्स टू मैक्स में जब ये आपका शेयर प्राइस स्टार्ट हुआ था, मतलब 2003 की बात है, twenty zero point zero twenty पैसा, ठीक है, मतलब 20 पैसे का भी कितना बहुत कम है। तो अभी अगर देखेंगे यहाँ पे तो सैंतीस सौ, तीन हज़ार सात सौ परसेंट का रिटर्न दे चुका है मैक्स टू मैक्स 2003 के बाद अब तक। इसका शेयर प्राइस में बहुत ही हलचल था पहले, बहुत वॉलेटाइल था यहाँ पे 2003 के बाद चार, चार तक। 2004 में ये शेयर प्राइस सोलह रुपये जा चुका था। फिर यहाँ पे जो निवेश किया उसका तो शेयर कचरे के भाव हो चुका है, यहाँ पे जो निवेश किया वो बर्बाद हो चुका है यहाँ पे। ये सब चीज़ें भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। लेकिन अभी के चार्ट पैटर्न के मुताबिक ये एक अच्छा एक सॉरी सॉरी तो यहाँ पे एक अच्छा क्लू दे रहा है, ठीक है। तो आप अगर इसको समझ सकते हैं और स्टॉप लॉस के साथ इस्तेमाल करते हैं, दोस्तों आपको ऐसी कंपनी में निवेश करने से पहले खासकर ये भी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे शेयर्स होते हैं पेनी स्टॉक ऊपर जाते टाइम आप इसमें बाय भी कर सकते हैं, एग्जिट भी हो सकते हैं, लेकिन कुछ शेयर्स में नीचे आते टाइम यहाँ पे एग्जिट नहीं हो सकते, यहाँ पे ब्लॉक हो जाता है। तो अगर आप यहाँ पे बाय करेंगे और यहाँ पे एग्जिट नहीं हो पाएंगे तो आपको डबल नुकसान होगा। ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स है, ठीक है। तो हम आपको एजुकेशन पर्पस बता रहे थे, एजुकेट कर रहे थे, जानकारी दे रहे थे। हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। दोस्तों वीडियो को यही वाइंड अप करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और जानकारी के साथ। तब तक हमारी वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।